ओम नमो भग्वते वासुदेवा ये नमह नमस्कार मित्रों आज के बेडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि मीन रासी वालों का आज का दिन यनी की 14 अगस्त 2020 का दिन कैसा बीतेगा आज के दिन आपके जीवन में क्या क्या पडिवर्तन क्या क्या बदलाब होगा अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वेडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा इस वेडियो के अंत में आपके आज के दिन का भाग्यसाली रंग भाग्यसाली अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखें सुने और फॉलो करें लेकिन उससे पहले इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दे और वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके आज के दिन के जॉब के बारे में आपके नौकडी के बारे में मित्रों कामकाज के दृष्टी कौन से आज का दिन आपके लिए सामान से बहुत जयादा नीचे है आज के दिन अगर अपने ओफिस में अपने कामकाज में आप लापडवाही करते हो किसी भी काम को अगर आप अधूरा छोड़ देते हो तो आज के दिन आपके बोस या फिर आपके सिनियर के द्वारा आपको डांट सुननी पड़ेगी इस बात को आप याद रखें और अपने नौकडी में अपने जौब में आज के दिन लापडवाही से बचने का प्रियास करें वैसे अगर आपके स्वास्त की बात करें तो स्वास्त के द्रिष्टी कौन से भी आपका शमय सामान से थोरा सा नीचे है आप में से जो भी लोग नसापान करते हों तो आज के दिन आपको नसापान को छोरना होगा क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले शमय में आपको पड़ेशानी का सामना करना पड़ेगा क्योंकि आपका स्वास्त आपका शाथ नहीं देगा इसके बाद है आपका धन सम्पती तो पैसों के दृष्टी कौन से भी आपका समय शामाइन से बहुत जयादा नीचे है आज के दिन अपने फिजूल खर्ची पे आपको कंट्रोल करना होगा आप में से जो भी लोग आज से पहले पैसों को बिना मतलब के फालतु में खर्च कर रहे थे तो आज के दिन उन लोगों को पड़े सानी का सामना करना पड़ेगा वैसे अगर आपके दामपत्ते जीबन की बात करें बैबाहिक जीबन की बात करें तो बैबाहिक जीबन के दृष्टी कोन से आपका समय अच्छा बीतेगा आज के दिन आपके शामने में अगर कोई पड़े सानी कोई समस्या रहता है तो सबसे पहले आपका जीबन साथ ही आपका साथ देगा आपका शपोर्ट करेगा और उनके सपोर्ट के वजह से आज के दिन आपके दामपत्ते जीबन में कहीं कोई पड़े सानी कहीं कोई समस् वैसे अगर आपके घर पडिवार की बात करें तो पडिवारिक जीवन के दृष्टी कौन से भी आपका समय अच्छा बीतेगा आज के दिन आपके घर पडिवार में सभी लोगों के शाथ आपका शम्बंध बहुत ही जयादा बेहतर और सांदर होगा इसके बाद है आपका प्रेम संबंध तो प्रेम संबंध के दृष्टी कौन से भी आपका समय अच्छा बीतेगा आज के दिन अगर अपने प्रेमी या अपने प्रेमिका से आप मुलाकात करते हो तो मुलाकात के बाद आपका प्रेम संबंध बहुत ही जयादा बेहतर शांद और मज़बूत होगा там तो इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन आपके लिए सुभरंग । और उपाई क्या है आज के दिन आपके लिए शुभ रंग है भुरा और सलेटी आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली अंक है चार यानी की फोर इसके बाद बात करते हैं आपके आज के दिन के उपाई के बारे में दोस्तों आज के दिन आप असनान ध्यान करने के बाद हनुमान जी की पूजा करें बजरंग बली की पूजा करे आपका शमय सांदर हो जाएगा तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को आप हर जगह सेयर कर दें धन्यवाद जैसी अराम राधे राधे